हेलो फ्रेंड्स, मेरे palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीजें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूँगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूं, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊँगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। दोस्तों, अगर आप ज्योतिष से जुड़े उपाय जानना चाहते हैं या ज्योतिष से जुड़े किसी भी तरह की रेमेडीज लेना चाहते हैं तो मुझे Khabri App पर आप फॉलो कर सकते हैं। Khabri App को फॉलो करने के लिए, Khabri App को डाउनलोड करने के लिए मैं यहाँ पर एक लिंक आपको दे रहा हूँ, जिसके ऊपर सिंपली क्लिक कर कर आप इस ऐप को डाउनलोड भी कर सकते हैं और मुझे वहाँ पर फॉलो भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है कुछ इस तरह की एक स्क्वायरिश टाइप की शेप दिखला रही है, जो इंडिकेट करती है एक काफी ज्यादा हार्डवर्किंग टाइप की नेचर को। और अगर इनकी फिंगर्स को चेक किया जाए तो फिंगर्स की लंबाई काफी अच्छी है। फिंगर्स के ऊपर काफी सारी सीधी खड़ी रेखाएँ मौजूद हैं, आपको दिखाना चाहूँगा यहाँ पर कुछ इस तरह की सीधी रेखाएँ लगभग इनके सभी फैलेंजेस के ऊपर नजर आ रही हैं। ऐसी सीधी खड़ी रेखाओं का होना काफी अच्छा माना जाता है, काफी बेनिफिक माना जाता है। ऐसी रेखाएँ होने से नेटिव की जो नेचर रहती है काफी मिलनसार होती है। ऐसे व्यक्ति दूसरों के साथ बहुत अच्छे से पेश आते हैं, बहुत ही अच्छा स्वभाव ऐसे नेटिव का रहता है। उसके साथ साथ आप देख सकते हैं फिंगर्स बिल्कुल सटी हुई हैं आपस में, फिंगर्स के बीच में गैप्स नहीं है। यहाँ पर अगर गैप्स ना हो, फिंगर्स काफी अच्छी तरह से आपस में सटी हुई नजर आए तो यह भी एक अच्छा और पॉजिटिव चिन्ह माना जाता है। ऐसे नेटिव धन के मामले में काफी लकी होते हैं, मनी मैनेजमेंट इनकी काफी स्ट्रांग रहती है। अब बात करते हैं फिंगर्स की लंबाई की। यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो बृहस्पति फिंगर है काफी अच्छी लेंथ में है, सूर्य फिंगर से लंबाई में ज्यादा नजर आ रही है। आप देख सकते हैं यहाँ पे यह जो इंडेक्स फिंगर होती है गुरु की फिंगर कहलाती है। अगर यह फिंगर बिल्कुल स्ट्रेट हो, अच्छी लेंथ में हो, तो ऐसे नेटिव के भीतर काफी अच्छी लीडरशिप क्वालिटीज रहती हैं। नॉलेजेबल पर्सनैलिटी होती है, स्पिरिचुअल टाइप की नेचर होती है, धर्म कर्म के काम करने वाली नेचर रहती है और ऐसे नेटिव को लाइफ में हर तरह के सुख भी मिलते हैं। अगर बात करें इनकी सूर्य फिंगर की, तो सूर्य फिंगर भी यहाँ पर शॉर्ट नहीं है, अच्छी लेंथ में सूर्य फिंगर नजर आ रही है, जिस वजह से क्रिएटिविटी का लेवल भी ऐसे व्यक्ति का काफी अच्छा रहता है जिनकी सूर्य फिंगर अच्छी लेंथ में और बिल्कुल स्ट्रेट हो। शनि फिंगर की अगर बात की जाए, शनि फिंगर यहाँ पर बिल्कुल स्ट्रेट और किसी भी तरफ इस फिंगर का झुकाव नहीं हो रहा। स्ट्रेंथ में भी यह फिंगर काफी अच्छी नजर आ रही है। जिनकी शनि फिंगर स्ट्रांग होती है ऐसे व्यक्ति मेहनत पर यकीन करने वाले होते हैं और काफी मेहनती नेचर के, हार्डवर्किंग टाइप के होते हैं।
मरकरी फिंगर यहाँ पर थोड़ी सी लो सेट हो रही है। यहाँ पर आप देख सकते हैं मरकरी फिंगर लंबाई में सूर्य फिंगर के टॉप फैलन से थोड़ा नीचे रह रही है, लेकिन बिल्कुल स्ट्रेट फिंगर है, जिसकी वजह से कम्युनिकेशन स्किल्स वीक नहीं होंगे। कम्युनिकेशन स्किल्स मीडियम लेवल के रहेंगे और थोड़ी लो सेट होने की वजह से थोड़ी शाई नेचर रहने की संभावना इनकी रह सकती है। ओवरऑल फिंगर्स थिकनेस में अच्छी हैं। यहाँ से आप देख सकते हैं फिंगर्स की थिकनेस जो यहाँ पर काफी अच्छी नजर आ रही है, जिसकी वजह से ऐसे नेटिव के भीतर काफी अच्छी एनर्जी एंड स्टैमिना भी रहता है। चलिए आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं इनके सभी माउंट्स को, उसके बाद इनकी सभी रेखाओं को भी चेक करेंगे। तो यहाँ पर अगर मैं एक लाइन ड्रॉ करता हूं तो कुछ इस तरह की एक रेखा बनकर सामने आ रही है, जिसमें आप देख सकते हैं इनका गुरु माउंट, शनि माउंट और सूर्य माउंट तीनों हाई सेट हैं, जबकि यहाँ से आपको नजर आएगा इनका मरकरी माउंट, यह वाला जो एरिया है थोड़ा सा लो सेट होता हुआ, जिसकी वजह से ऐसे नेटिव के कम्युनिकेशन स्किल्स भले ही बहुत अच्छे हों, लेकिन थोड़ी सी इंट्रोवर्ट नेचर ऐसे व्यक्ति की रहती है। अब चेक करते हैं माउंट्स के ऊपर बनने वाले सभी चिन्हों को, सभी निशानों को, और साथ-साथ बताता जाऊंगा क्या-क्या फल होते हैं इनके। जैसे आप यहां पर देख सकते हैं इनका जो बृहस्पति यानी कि गुरु माउंट है उसके ऊपर आपको एक इस तरह की आड़ी लाइन नजर आएगी। थोड़ा सा गैप है यहाँ पर। अगर यह कंप्लीट हो जाता, अगर यह बिल्कुल इस तरह से जुड़ जाती रेखा और एक इस तरह से अर्ध चंद्रमा की आकृति बन जाती, तो इसे कंप्लीट रिंग ऑफ सोलोमन का नाम दिया जाता है। यहाँ पर अधूरा गुरु वलय, अधूरा रिंग ऑफ सोलोमन बन रहा है, लेकिन यह कभी भी लाइफ में पूरा हो सकता है। ज्यादातर देखा गया है जिन लोगों के हाथ पे एक कंप्लीट गुरु वलय बनता है, ऐसे व्यक्ति के भीतर थोड़ी वैराग्य की भावना भी रहती है। ऐसे व्यक्ति काफी ज्यादा स्पिरिचुअल होते हैं, धर्म कर्म के काम करने वाले होते हैं, लोगों की हेल्प करने वाले होते हैं, लेकिन थोड़ी वैराग्य की भावना, आइसोलेशन की फीलिंग रहती है। और अगर यह कंप्लीट हो तो ऐसे नेटिव को समाज में बहुत अच्छा मान सम्मान और प्रतिष्ठा भी मिलती है। और यहाँ पर भी यह लगभग कंप्लीट होने को है, और अगर इस तरह से कंप्लीट हो जाता है तो लगभग मिडिल एज यानी 40 के आसपास की एज के बाद से ही ऐसा व्यक्ति काफी ज्यादा धार्मिक होना शुरू हो जाता है। इस तरह का चिन्ह होने से नेटिव को समाज में काफी अच्छा मान सम्मान मिलता है। यह चिन्ह बहुत ही पॉजिटिव माना जाता है। अब देख सकते हैं इनके शनि माउंट को। शनि रेखा बहुत अच्छी है, शनि माउंट मीडियम नजर आ रहा है। एक लंबी शनि रेखा इनके हाथ में मौजूद है, यहां से आप देख सकते हैं लगभग इस एरिया तक शनि रेखा पहुंचती हुई और इसके ऊपर भी यह रेखा इस तरह से नजर आती हुई। एक लंबी शनि रेखा का होना एक कंफर्टेबल लाइफ को इंडिकेट करता है। लाइफ में दिक्कतें कम आती हैं, लेकिन अगर शनि रेखा को कुछ रेखाएं काट भी रही हों, जैसे आप यहां पर देख सकते हैं कुछ हल्की रेखाएं जो इस रेखा को क्रॉस कर रही हैं या टच कर रही हैं। इस तरह की रेखाओं को स्ट्रेस लाइंस कहा जाता है। अगर एक लंबी शनि रेखा मौजूद हो, कहीं से भी टूटी हुई ना हो, लेकिन स्ट्रेस लाइंस मौजूद हो, तो थोड़े बहुत अप्स एंड डाउन्स का सामना करना पड़ सकता है। यहाँ पर लगभग 35 की एज तक मुझे हल्की स्ट्रेस लाइंस नजर आ रही हैं, उसके बाद स्ट्रेस लाइंस नहीं है, जो दर्शाती हैं कि 35 की एज के बाद इनकी लाइफ में काफी अच्छी प्रोग्रेस रहने वाली है। अब बात करते हैं इनके सूर्य माउंट की। आप यहाँ पर देख सकते हैं इनका जो सूर्य माउंट है हल्का सा अंदर की तरफ दबता हुआ नजर आ रहा है, जिसकी वजह से नेटिव को यश मिलने में दिक्कतें आती हैं। अगर यह माउंट प्रोमिनेंट हो, लंबी सूर्य रेखा मौजूद हो, तभी व्यक्ति को यश मिल पाता है। यानी अगर ऐसा व्यक्ति दूसरों की हेल्प करता भी है तब भी बदले में कोई रिवार्ड नहीं मिल पाता, लेकिन एक फेम इनको जरूर मिलेगा, क्योंकि यहाँ पर एक लंबी सूर्य रेखा जो यहाँ पर हार्ट लाइन के बिल्कुल ऊपर नजर आ रही है। यह जो रेखा हार्ट लाइन है, इसके ऊपर ही सूर्य रेखा का नजर आना लेटर एज में चलकर व्यक्ति को नेम एंड फेम दिलवाता है। तो कुछ इस तरह की संभावनाएं इनकी लाइफ में रहेंगी। आगे आप देख सकते हैं इनके मरकरी को, मरकरी माउंट के ऊपर कुछ खड़ी रेखाएं मौजूद हैं। बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग लाइंस तो नहीं है, लेकिन बिजनेस एक्यूमेन को यह स्ट्रेंथ देती हैं। इस तरह की रेखाएं यहाँ पर होना व्यक्ति को अच्छी हीलिंग क्वालिटीज भी देती हैं। ऐसे व्यक्ति अपनी, अपने कर्मों से या अपने शब्दों से दूसरों की प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर सकते हैं, हील कर सकते हैं। अब आप देख सकते हैं कि हाथ में बनने वाले मनी ट्रायंगल को, मनी ट्रायंगल के लिए तीन रेखाएं चाहिए होती हैं। सबसे पहले तो यही वाली रेखा जिसको माइंड लाइन कहते हैं, और दूसरी यह वाली लाइन जिसको कहा जाता है फेट लाइन, और तीसरी रेखा जिसको हम कहते हैं मरकरी लाइन। बेशक यहाँ पर मरकरी लाइन थोड़ी सी वीक है लेकिन मौजूद है, और इस तरह से यह डबल हो रही है और एक मर-, एक कंप्लीट मनी ट्रायंगल की फॉर्मेशन कर रही है। मनी ट्रायंगल का यहाँ पर बनना बहुत ही लकी माना जाता है। ऐसे व्यक्ति धन के मामले में लकी होते हैं। लाइफ में अपनी मेहनत के बलबूते पर धीरे-धीरे कर कर काफी सारा धन ऐसे व्यक्ति इकट्ठा कर पाते हैं जिनके हाथ में एक कंप्लीट मनी ट्रायंगल बन रहा हो। आगे देखते हैं इनके हाथ में बनने वाली मेजर लाइंस को। हार्ट की लाइन की अगर हम बात करें तो विष्णु सिंबल जैसी फॉर्मेशन हार्ट की लाइन बनाती हुई जो दर्शाती है काफी अच्छी प्रोग्रेस को। यहां तक इनकी हार्ट की लाइन इस तरह से, और एक ब्रांच यहां से हल्की ऊपर की तरफ बढ़ती हुई, इस तरह का चिन्ह जिनकी भी हथेली पर बनता है इसे विष्णु चिन्ह का नाम दिया जाता है। जिनकी हथेली पर यह चिन्ह होता है ऐसे व्यक्ति भाग्यशाली होते हैं, खासतौर पर प्रोग्रेस के मामले में। लेकिन अगर ऐसा व्यक्ति गलत तरीके से पैसा कमाने की कोशिश करे तो लाइफ में दिक्कतों का सामना भी करना पड़ता है। इस तरह का चिन्ह होने से व्यक्ति को हमेशा सही रास्ते पर चलकर ही धन कमाना चाहिए। अगर ऐसा करते हैं तो लाइफ में बहुत अच्छी एंजॉयमेंट और प्रोग्रेस को, अ, एंजॉय करेंगे।
आगे आप देख सकते हैं इनकी हार्ट लाइन में नीचे की तरफ कुछ चलने वाली ब्रांचेस मौजूद हैं। इस तरह की ब्रांचेस का होना इंडिकेट करता है इमोशनल सेटबैक्स को। यहाँ पर एक आइलैंड की फॉर्मेशन होती हुई जो लगभग 65 की एज में नजर आ रही है, जिस वजह से लेटर एज में चलकर हार्ट रिलेटेड दिक्कत भी आ सकती है। और हार्ट की लाइन खुद ब खुद यहाँ नीचे की तरफ मुड़ती हुई इस तरह से शेप बनाती हुई, इस तरह से हार्ट की लाइन का नीचे की तरफ मुड़ना नेटिव को अग्रेसिव नेचर का भी बनाता है, क्योंकि यहाँ पर नीचे की तरफ जो माउंट होता है इसको मंगल माउंट कहा जाता है और मंगल माउंट की तरफ अगर यह रेखा बढ़ती है तो ऐसे नेटिव थोड़े अग्रेसिव नेचर के भी हो सकते हैं। उसके बाद आप देख सकते हैं इनकी लाइन ऑफ माइंड को, माइंड की लाइन काफी अच्छी लंबाई में एक अच्छा मनी ट्रायंगल क्रिएट करती हुई, माइंड काफी शार्प रहेगा इनका, मेमोरी अच्छी रहती है। आप देख सकते हैं इस तरह की माइंड लाइन होने से माइंड की लाइन और लाइफ की लाइन दोनों में गैप नजर आ रहा है, थोड़ा सा जिद्दी स्वभाव और इंडिपेंडेंट टाइप की नेचर भी ऐसे व्यक्ति की रहती है। ऐसे व्यक्ति जिनकी इन दोनों रेखाओं में गैप होता है अपने डिसीजंस खुद से लेना शुरू कर देते हैं छोटी एज से ही, यानी कि 20 के आसपास की एज से ही अपने सभी डिसीजंस खुद से लेना शुरू कर देते हैं, रिस्पॉन्सिबिलिटीज उठाना शुरू कर देते हैं। इस तरह की नेचर व्यक्ति की रहती है। और आगे आप देख सकते हैं इनकी लाइन ऑफ लाइफ को, एक लंबी लाइफ की लाइन थोड़ी सी शैलो होती हुई, जिस वजह से माइनर इश्यूज हेल्थ से रिलेटेड रह सकते हैं। लेकिन अगर हम एज की बात करें तो लाइफ इनकी काफी लंबी रहेगी, 80 के आसपास की एज रहने की संभावनाएँ, लेकिन 65 के आसपास की एज में थोड़ी दिक्कतें हेल्थ रिलेटेड आने की संभावनाएँ भी इनकी हाथ की रेखाएँ दर्शा रही हैं। और वीनस माउंट की बात की जाए तो वीनस माउंट काफी अच्छा नजर आ रहा है, कुछ बारीक रेखाएँ यहाँ पर कुछ हल्की worry lines instability married life में देती हैं, लेकिन एक अच्छा वीनस माउंट हर तरह की सुख सुविधाएँ भी देता है। आप देख सकते हैं वीनस माउंट उभरा हुआ है, लाइफ में हर तरह की सुख सुविधाओं को भी यह एंजॉय कर पाएँगे। अगर हम बात करें इनके चंद्र माउंट की, चंद्र माउंट के ऊपर कुछ आड़ी रेखाएँ मौजूद हैं, जिस वजह से थोड़ी एंग्जाइटी हो सकती है। इस तरह की आड़ी रेखाएँ अगर यहाँ पर मौजूद हों तो नेटिव बहुत सारी ट्रैवलिंग करता है, शॉर्ट डिस्टेंस ट्रैवलिंग्स ऐसे नेटिव की लाइफ में काफी ज्यादा रहती है, लेकिन साथ-साथ एंग्जाइटी का सामना भी ऐसे व्यक्ति को करना पड़ता है। तो यह कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में, और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊँ, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।